जो बजट में ज़्यादातर घोषणा है वो अस्सी परसेंट के लगभग ऐसे जनता को फील हो रहा है भाई पूरी हो चुकी है। जैसे चिरंजीवी योजना, प्रशासन गांव के संग में पट्टे मिल रहे हैं लोगों को।
पायलट साहब दूसरी पार्टी में जाते हैं, इसका नुकसान तो हंड्रेड परसेंट कांग्रेस को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि पायलट एक यूथ आइकॉन है, युवा के लिए प्रेरणा है, तो उनको तो होना जरूरी है पार्टी में, और उनकी वजह से ही गहलोत सरकार रिपीट भी हो सकती है। अगर पार्टी में रहेंगे गहलोत सरकार वापस रिपीट होगी।
रिपीट भी हो सकती है अगर वसुंधरा को प्रोजेक्ट करे तो फिर तो बहुत है थोड़ा, और वसुंधरा को प्रोजेक्ट नहीं करने से गहलोत साहब के साथ है। अब एक पंद्रह वाला है अगर सी एम बढ़ता है और सौ वाले जिसके पास हुआ वो सी एम नहीं बढ़ता तो वो भी एक।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rajasthan tak और मैं हूं आपके साथ महेंद्र बांसरोटा। जयपुर शहर से सटा जयपुर ग्रामीण और जयपुर ग्रामीण की बगरू विधानसभा क्षेत्र में पहुंचे हैं और जनता का मूड जानेंगे कि आखिर दो हज़ार तेईस के विधानसभा चुनाव के अंदर जनता का मूड क्या है, क्योंकि गहलोत सरकार के साढ़े चार साल का कार्यकाल पूरा हो चुका है और चुनाव के बस चंद महीने हैं। तो जनता से जानेंगे कि जो सरकार ने वायदे किए थे और जो बजट में घोषणाएं की थी, क्या वास्तविक तौर पर वो धरातल पर आई हैं और क्या जनता का इसको लेकर मूड है। तो वाटिका की बगरू विधानसभा क्षेत्र की जनता हमारे साथ है। सर, साढ़े चार साल का कार्यकाल गहलोत सरकार का पूरा हो गया, कौन कौन सी ऐसी योजनाएं हैं जिनसे लोग लाभान्वित हैं और कौन सी खामियां हैं जो अभी तक पूरी नहीं हो पाई है?
सर, जैसे जो बजट में ज़्यादातर घोषणा है वो अस्सी परसेंट के लगभग ऐसे जनता को फील हो रहा है भाई पूरी हो चुकी है। जैसे चिरंजीवी योजना, प्रशासन गाँव के संग में पट्टे मिल रहे हैं लोगों को, बिल्कुल निःशुल्क ही मिल रहे हैं एक तरह से मानो आप। और अभी जैसे प्रशासनिक ढांचे को थोड़ा सुगम बनाने के लिए तहसीलें खुल गई है, कई नगर पालिकाएँ बनी है और कई पंचायत समितियाँ वगैरह हुई है, तो एक जन दूरी कम हुई है। जैसे मुख्यालय पर जाते थे जिला, नए जिलों की घोषणा हुई है तो थोड़े दिनों बाद में और भी ईजी हो जाएगा।
जिलों की घोषणाओं से आप खुश हैं और अस्सी प्रतिशत जो योजनाएं हैं वो भी धरातल पर आ चुकी हैं, लेकिन सबसे बड़ा ये सवाल है कि अभी कहा है कि चुनाव के चंद महीने बाकी हैं, चुनाव ये कहो कि ये सरकार के कार्यकाल लगभग पूरा हो चुका है। अभी सरकार ने योजना निकाली है गैस सिलेंडर पाँच सौ में देने की, क्या आपके वाटिका में किसी को पाँच सौ में अभी तक सिलेंडर मिला है?
अभी नहीं मिला, लेकिन इसमें चौबीस साल चौबीस अप्रैल को रजिस्ट्रेशन की बता रहे हैं इसमें, तो उसमें इसमें जो भी रजिस्ट्रेशन के तहत इसमें जो रजिस्ट्रेशन करवाएंगे ना उन लोगों को इसमें लाभ मिलेगा। इसमें अभी विज्ञापन आया था।
लेकिन कई जगह हम गए हैं और जनता का ये भी कहना है कि इसे हम राहत समझें या रिश्वत, क्योंकि इस सरकार का कार्यकाल तो लगभग पूरा हो चुका है और अब चंद महीने बचे हैं, तो ये राहत होगी या रिश्वत होगी, आप बताइए सर।
जी, रात ही है ये, रिश्वत तो नहीं हो सकती, क्योंकि सरकार जो कर रही है बजट उनके पास जितना हुआ है अब उन्होंने पेश किया है तो उस हिसाब से उन्होंने अब किया है, तो ये आप ये नहीं समझ सकते कि भाई ये अपनी रिश्वत हो सकती है। रिश्वत नहीं है, ये जनता की राहत के लिए ही कार्य किया है गहलोत सरकार ने।
आ, लगातार जो कांग्रेस सरकार है उसके अंदर जैसे आपने देखा होगा कि शुरू से जब सरकार दो हज़ार उन्नीस में बनी थी तभी से एक तरीके से गहलोत गुट और पायलट गुट उसी टाइम से चल रहा था और इक्कीस सीट पे जहां कांग्रेस सिमट कर रह गई थी उसे सौ तक लाके और फिर कांग्रेस सत्ता में आई है। तो आप इसको किस नजरिए से देखते हैं कि पायलट ने अभी परसों अनशन भी किया है इसी मामले को लेके, तो आपका इसमें क्या कहना है कि क्या मौका मिलना चाहिए या पायलट जिस तरीके से अनशन कर रहे हैं, अगर उन्होंने मन बना लिया और अगर दूसरी पार्टी में जाते हैं तो क्या उसका नुकसान कांग्रेस को भुगतना पड़ सकता है? इस पे क्या कहना?
जी, अगर वो दूसरी पार्टी पायलट साहब दूसरी पार्टी में जाते हैं, इसका नुकसान तो हंड्रेड परसेंट कांग्रेस को भुगतना पड़ेगा, क्योंकि पायलट एक यूथ आइकॉन है, युवा के लिए प्रेरणा है, तो उनको तो होना जरूरी है पार्टी में, और उनकी वजह से ही गहलोत सरकार रिपीट भी हो सकती है। अगर पार्टी में रहेंगे गहलोत सरकार वापस रिपीट होगी, यह मेरा मानना है। यूथ आइकॉन है, उनको मौका मिलना चाहिए। हर बार अगर सीनियर सीनियर होगा तो युवाओं को मौका नहीं मिलेगा, तो मैं चाहता हूँ कि युवाओं को मौका मिलना चाहिए।
युवाओं को मौका मिलना चाहिए। एक बाबा भी बहुत बुजुर्ग हैं, इन्होंने तो बहुत सारी सरकारें बदलती हुई देखी हैं और अभी बाबा केंद्र में कांग्रेस की सरकार है और राजस्थान में वो राजस्थान में जो है कांग्रेस की सरकार है, केंद्र में बीजेपी की सरकार है। मेरा सवाल ये भी रहेगा क्योंकि दो हज़ार तेईस के बाद दो हज़ार चौबीस में लोकसभा के भी चुनाव हैं और जैसा कि आपको पता होगा पच्चीस जो लोकसभा की अपनी सीटें हैं उसमें लगभग चौबीस सीट और एक हनुमान बेनीवाल की लगाएं तो लगभग पच्चीस सीट बीजेपी की हैं। तो बीजेपी के सांसदों की तरफ से अभी तक कोई राहत पहुंची है या सिर्फ कांग्रेस ही काम कर रही है?
देखो देखिए कि भी बीजेपी उनका कार्य वो कर ही रहे हैं, लेकिन कांग्रेस सरकार लेकिन जो कार्य कर रही है, विधायक हैं, हमने अभी तक जो विधायकों ने जो कार्य किया वो काबिल तारीफ है। विधायकों का हर क्षेत्र में कार्य कर रहे हैं, हर मतलब हर प्रयास कर रहे हैं, सड़कें रोडें सारी चीज़ों का वो प्रयास कर रहे हैं, पानी वानी ये सारी चीज़ें वो कर रहे हैं।
सतीश नेता को उपनेता प्रतिपक्ष बना दिया प्रदेश अध्यक्ष से हटाकर और सी पी जोशी को प्रदेश अध्यक्ष बना दिया। क्या इस चुनाव में प्रदेश अध्यक्ष बदलने से बीजेपी को कोई फायदा होगा?
फायदा मेरी नज़रों में तो कोई फायदा नहीं होगा। देखो
क्या लगता है फिर से कांग्रेस रिपीट होगी?
कांग्रेस अगर रिपीट भी हो सकती है, अगर वसुंधरा को प्रोजेक्ट करे तो फिर तो बहुत है थोड़ा, और वसुंधरा को प्रोजेक्ट नहीं करने से कांग्रेस रिपीट के चांस है।
काफी युवा हैं और sachin pilot भी मांग कर रहे हैं कि देखो लंबे समय तक अशोक गहलोत मुख्यमंत्री रह लिए, मुझे आश्वासन मिला था। आपको क्या लगता है कि sachin pilot को मौका मिलना चाहिए?
देखो मौका तो मिलना चाहिए सबको, मौका तो मिलना भी चाहिए, ये नहीं है कि युवा है काम करने वाला है सब, तो मौका भी मिलना चाहिए। लेकिन गहलोत साहब का कार्यकाल भी बहुत बढ़िया रहा है। उन्होंने इसमें क्या नाम से स्वास्थ्य के मामले में हर क्षेत्र में उन्होंने बहुत, इंश्योरेंस में अभी दस लाख रुपए का इंश्योरेंस, पच्चीस लाख रुपए की चिरंजीवी योजना और रोड वगैरह का जाल बिछ रहे हैं, कर रहे हैं, हर जगह काम हो रहे हैं। तो गहलोत साहब का भी कार्यकाल बहुत बढ़िया। बीसलपुर का पानी हर जैसे बगरू विधानसभा में भी आ रहा है, आने
बीसलपुर का पानी आ रहा है और आना भी चाहिए। पानी एक मेन जो लोगों की ज़रूरत होती है वो पानी से होती है। लेकिन हमारा सवाल ये है कि जो विधानसभा चुनाव है और उससे पहले पार्टी के अंदर इस तरीके का माहौल चल रहा है, और ashok gehlot ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर यही कहा था कि मेरा ध्यान सिर्फ राहत पे, बचत पे और बढ़त पे है, इसके अलावा मेरा कोई भी ध्यान नहीं है। तो पार्टी के अंदरूनी जो ये जो चल रहा है वो एक अपनी जगह पे है, लेकिन अभी जैसे सिलेंडर की बात चल रही है, सिलेंडर अभी चौबीस तारीख से, जैसे कि इन्होंने कहा कि चौबीस तारीख से चौबीस तारीख से कैंप लगेगा, तो चौबीस तारीख से कैंप लगेगा तो कांग्रेस सरकार ने पिछले साढ़े चार सालों से जो जनता बाकी चाहती है और समझ जो दर्शक देख रहे हैं, पूरे राजस्थान देख रहा है, वो ये चाहता है कि आखिरी साढ़े चार साल बाद ही कांग्रेस ने ऐसा फैसला क्यों लिया? अगर साढ़े चार साल पहले से वो अगर राहत देनी थी तो उन्हें पहले से उसका फायदा देना चाहिए। अब तो आज जी
इसका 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 कारण ये सर कि जैसे दो साल कोरोना में निकल गए तो प्रशासनिक व्यय वगैरह ये ज़्यादा हो गए थे। तो ये क्या होता है कि जिसमें पहले तो प्रशासनिक व्यय होता है, इसमें जो जनता का बचता है ना, जो G S T V S T से, तो उसमें जो पैसा बचता है ना वो विकास के कार्य में खर्च होता है। तो पिछले शुरुआत के दो साल ऐसे ही चले गए उसमें, तो उसका वो कारण रहा।
कोरोना में चले गए दो साल।
फिर दो साल में थोड़े पैसे इकट्ठे हुए, कुछ भी है, तो इसको थोड़ा टाइम लग गया इसको। और ऐसे भी ओ पी एस वगैरह कई चीज़ें अभी इस पिछले बजट में लागू कर दी थी। मेरा खुद का छोटा भाई है, अभी वो अभी उसका प्रमोशन हो गया है, इसमें क्षेत्रीय वन अधिकारी में हो गया है, तो प्रमोशन थे बहुत टाइम टू टाइम कर रहे हैं। और अभी ये ओ पी एस लागू कर दिए तो उनमें खुशी है काफ़ी।
तो बगरू की जनता कांग्रेस सरकार से खुश है आने वाले जी।
हाँ तो देखो, जो आदमी पूरी परफेक्शन तो नहीं हो सकता, लेकिन देखो जो मूलभूत वगैरह या जो परफेक्ट एक संतुष्टि का भाव है लोगों में, क्योंकि सौ परसेंट तो हो ही नहीं सकता आदमी के मन के कोई मेर है।
तो आप क्या चाहते हैं कि gehlot ही मुख्यमंत्री बने रहें या नेतृत्व तो अगर परिवर्तन होता है तो उससे आप संतुष्ट हैं sachin pilot को अगर नेतृत्व पर?
नहीं, sachin pilot भी देखो बिल्कुल नई एनर्जी है, युवा जोश है, सब चीज़ है, लेकिन
परसों देखा था आपने कि बिना बुलाए कितनी भीड़ अंदर में घुस।
हाँ नहीं नहीं वो है और अच्छा है, युवा वगैरह है। ये तो क्या है, राजनीतिक महत्वाकांक्षा है, तो gehlot खुद तो देखो पोस्ट छोड़ नहीं सकता।
नहीं, आप आ, आपको नहीं लगता कि दोनों जैसे gehlot साहब भी हैं और वो sachin pilot भी हैं, एक ही पार्टी के हैं, एक साथ जैसे पहले जो दिल्ली से आला कमान की तरफ से भेजे गए जो नुमाइंदे थे, उन्होंने पहले जो सी एम जो जब बनाए गए थे सी एम, उस टाइम भी इनको तीन दिन तक लगातार दिल्ली Jaipur दिल्ली Jaipur हो रहा था। आखिर दोनों के हाथ खड़े करवा कर बताया गया कि अब ठीक है, इनको डिप्टी सी एम बना दिया और ये सी सी एम की जो है उसमें है। तो आ, आपको नहीं लगता कि gehlot को भी इस मामले पर बात करनी चाहिए, दरिया दिली दिखानी चाहिए?
उसमें gehlot ने दरिया दिली भी दिखाई थी, लेकिन उन्होंने क्या है, विधायक दल के कई नेता है ना, तो वो क्या है पार्टी में थोड़े वो कहने लगा मेरे को सी एम बनाओ, मेरे को सी एम बनाओ, तो पार्टी क्या है थोड़ा फूट डल जाती है उसमें।
और फिर बहुमत के साथ चलती है,
और विधायक दल के नेता।
क्या
बहुमत गहलोत के साथ है,
बहुमत गहलोत के साथ
बहुमत गहलोत के साथ जितने भी एम एल ए एक सौ पंद्रह बीस इक्कीस जो भी हैं, उसमें गहलोत के साथ नब्बे सौ एम एल ए गहलोत साहब के साथ है।
सौ एम एल ए।
अब एक पंद्रह वाला है अगर सी एम बढ़ता है और सौ वाले जिसके पास सौ आए वो सी एम नहीं बढ़ता, तो वो भी एक ये बताओ।
तो देखिए सभी तरीके के यहाँ पर लोग हैं और इनका कहना है कि जो कांग्रेस सरकार का जो कार्यकाल था उससे बगरू की जनता देखें तो बगरू की जनता तो संतुष्ट है। जब इनसे पूछा गया कि अब तो बस कुछ ही महीने जो है वो विधानसभा चुनाव के बचे हुए हैं, तो क्या लगता है राहत होगी या रिश्वत, तो इनका कहना है कि कोरोना के समय जो है वो दो साल ऐसे ही निकल गए, नहीं तो ये योजनाएं हैं जो पहले भी जो है वो लागू कर, कर हो जाती। दूसरी बात यह है कि sachin pilot को लेकर यहाँ बगरू की जनता भी चाहती है कि अगर नेतृत्व तो परिवर्तन होता है, युवा है, मेहनत की है, संघर्ष किया है और पार्टी को इक्कीस से सौ तक ले गए हैं, आगे जो होगा वो आला कमान का फैसला है। rajasthan tak के लिए जयपुर ग्रामीण से महेंद्र बांसरोटा।